आज पर बात करेंगे सेंट्रल नुरिशिटी को फिर से डिलीट कर दिया सारी इंफॉमेशन वेबसाइट से डिलीट कर दी और अब तक आपने देखा होगी कि सेंट्रल नुरिशिटी का जो है एंट्य की वेबसाइट अब अब बिल्कुल थोड़ी ओपन तो पहरी थी लेकिन अब बिल्कुल भी ओपन नहीं हो रही है और देख लेते हैं क्या सिस्टम है तो तरिये जैसे मैं गूगल पर गया प्राउजर पर और मैंने सर्च किया सेंट्री एंट्य नाइसी तो यहां पर जो है इसकी ओपीशिल यह जो इसकी वेबसाइट है cct.nta.nic.in तो इसका प्रेस होता है यह यह आपको यह जो वेबसाइट कहीं भी दिखें cct.nta.nic.in तो यह यह आपका करने वाली है तेस्ट पर गया तो आपको जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो यह ज़स्टे ओपन नहीं होती है तो यहां पर चुक्ष कर रहा है यह वाल्ग विंडों से ट्राइट अ किया और यह सब इस्यू नहीं कि मेरा इंटरनेट इस्यू मेरे पास बहुत ही इंटरनेट कनेक्शन होता है तो यह ज़स्ट ओपन ही हो रही है तो ज़स्ट कुछ लोग यह अफवाय उडा है कि वेबसाइट अकली या फिर यह कुछ यूटूब्स यह यह भी वीडियो बना रहें कि एंट्यों का नोटिस नहीं है इसा नहीं है ठीक है यह ज़स्ट टेकनिकल इस्यू के करण हो सकता है और एंट्यों ज़स्ट वह दिनों के बाद इसकी इंफोमेशन आई है वेपसार डिलीज होई है तो यह तोड़ा इस्यू आगया है और जिस्टेकल सट्डे आज संडे था तो ओल्मोस्ट ओपीसे के अंदर जो है सुटी होती है सट्डे संडे की तो आप दिस्ट दो दिन का वेट कर ले सट्डे और संडे आज संडे है और कल लगबग मंडे को वेपसाइट पर वर्क करके साथ इसको ठीक कर दिया जाएगा और साथ हो सकता है इसको एक दो दिन जैसे वेपसाड लेट हुई है तो एक जाम भी एप्लिकेशन फॉम को भी पोस्ट कॉन कर दिया जाएगा साइट पोसिबल तो नहीं है क्योंकि दीन बहुती कम बचे पहले इसके अंदर बताया गया था अब 2 या 3 सप्टेम बटों कर दिया जाए जैसे कि जैए में बगेरा के लिए पोस्ट कॉन करते रहे हैं तो को सकता है कि यह तो यह जारी किया था तो अभी उसकी को इनफोमेशन दिखा नहीं रहा है वेपसाइड ओपन नहीं हो रही है कल दिखा रहा था साम तक इंस्टूट के अंदर इडिविशन भी चाहिए तो आज नीचे वोट्षप नमबर दिया गया है आप उस पर कॉंटक्ट कर सकते हैं वहती कम प्रजिज के अंदर आपकी काउंसलिंग की जाती है गोवर्मेट टोप इंस्टूट के अंदर टोप आयट एंस आयटी देली आ अपने काउंसलिंग का जोनों नहीं अपने अपने काउंसलिंग के इतने पैसे बर्बाद किये हैं तो वो दस्ते बिल्कुल भी समझते हैं इनका प्रोसेस क्या होता है ठीक है ओके थेंक्यू सो मच बाबाइग